हेलो फैमिली, नमस्कार। एक बार फिर से हाजिर हूँ आप सबके लिए एक हेल्पफुल video लेकर। आज के video का टॉपिक होने वाला है कि डिलीवरी डेट के दो हफ्ते पहले कुछ ऐसे लक्षण अगर आपकी बॉडी में दिख रहे हैं तो मतलब आपकी सिर्फ और सिर्फ normal delivery ही होनी है। normal delivery में कोई परेशानी आपके नहीं आनी है। ये लक्षण आपको नौवां महीना स्टार्ट होते ही दिख सकते हैं, ठीक है। तो आप इनको अच्छे तरीके से समझिए और अपनी बॉडी में नोटिस कीजिए और आराम से टेंशन फ्री हो जाइए ये जानकर कि आपकी normal delivery हो जाएगी। क्योंकि normal delivery को लेके महिलाओं को बहुत ज़्यादा टेंशन होने लगती है, पता नहीं मेरी normal delivery होगी या नहीं, पता नहीं डिलीवरी में कोई प्रॉब्लम तो नहीं आएगी, और तो मतलब तरह तरह के आपके मेरे पास कमेंट्स आते हैं। तो मैंने कहा चलिए आप सबके लिए एक video बना देती हूँ। आपके जो मन में ख्याली पुलाव पक रहे हैं उनको थोड़ा सा पकने में आसानी हो, मतलब एक श्योरिटी हो जाए कि हाँ आपकी normal delivery हो जाएगी। तो चलिए बकवास अब बंद करते हैं, video स्टार्ट करते हैं। उससे पहले हमेशा की तरह वही लेक्चर, प्लीज अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, पास में जो घंटे है उसको भी दबा के ऑल पर क्लिक कर लीजिए और हमारा बेबी केयर चैनल भी है उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए। लिंक मैंने video के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जल्दी जल्दी जाइए उस चैनल पर भी अपना ढेर सारा प्यार दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का video. जैसे कि फ्रेंड्स, डॉक्टर आपको एक डिलीवरी डेट देता है, तो आपको एक बात बता दूं कि आपको सिर्फ उसी डिलीवरी डेट तक वेट करना चाहिए, ठीक है, labour pain आने का, ठीक है, उसके बाद आपको वेट नहीं करना चाहिए। इस चीज़ को लेके काफ़ी ज़्यादा सवाल आ रहे थे, इसलिए मैंने सोचा चलिए आपको बता देती हूँ। तो फ्रेंड्स, सिर्फ मैं यही कहना चाहूँगी आपसे कि कुछ महिलाओं को मैंने देखा है, उनके कमेंट्स मेरे पास आते रहते हैं, मैं रीड करती रहती हूँ, जवाब देना पॉसिबल नहीं हो पाता है, आप सब समझ सकते हो इस चीज़ को, क्योंकि क्या है कि चैनल पर चार लाख प्लस सब्सक्राइबर हो रहे हैं, बहुत सारे कमेंट्स आते हैं जिनका पर डे रिप्लाई देना पॉसिबल नहीं हो पाता है, इसलिए मैं रीड सभी के कमेंट्स करती हूँ, कोशिश करती हूँ उनका रिप्लाई मैं video के थ्रू दे सकूँ या video में ही उनका रिप्लाई दे सकूँ। आने वाले टाइम में हम क्या करेंगे कि एक कमेंट्स बॉक्स video बनाएंगे जो कि पर वीक आएगा और उसमें जो आपके मोस्टली जो क्वेश्चन आते हैं उनके जवाब देने की कोशिश करूंगी। ऐसी कुछ हम आगे करेंगे, प्लानिंग है मेरी कि आप सबके कमेंट्स के रिप्लाई हम इस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको केवल अपनी डिलीवरी डेट तक ही वेट करना चाहिए labour pain का, उससे ज़्यादा आपको वेट नहीं करना चाहिए, क्योंकि भाई बच्चे के पेट में रहने की भी एक टाइमिंग होती है जो कि होती है आपकी डिलीवरी डेट, जो डॉक्टर एलएमपी के अकॉर्डिंग आपको देता है, ठीक है।
अब डिलीवरी डेट से पहले कुछ ऐसे लक्षण आपको नजर आ सकते हैं जिससे कि आप पहचान सकते हैं, अंदाजा लगा सकते हैं कि आपकी normal delivery हो जाएगी। हालांकि जो मैं ये लक्षण बताने वाली हूँ वो सभी महिलाओं में अलग-अलग हो सकते हैं। किसी में एक मैच करेगा, किसी में दो मैच करेंगे, किसी में तीन, तो किसी में सारे ही लक्षण मैच कर जाएंगे। तो मतलब जो ये लक्षण है ना, ये आपको इंडिकेट करते हैं, आपको संकेत देते हैं कि आपकी डिलीवरी अब बहुत करीब आ चुकी है, आपको labour pain या आपका वाटर लीकेज कभी भी हो सकता है। तो चलिए जान लेते हैं वो कौन से लक्षण हैं। सबसे पहली चीज तो है कि आपका बच्चा क्या होता है कि आपके पेल्विक एरिया में आ जाता है, मतलब कि बच्चा अपना सर नीचे कर लेता है और पैर ऊपर कर लेता है, तो आपको आपके बच्चे की हलचल कम महसूस होगी, हलचल में कमी आ जाती है क्योंकि बच्चा फिर गोल गोल नहीं घूम पाता है, क्योंकि एक एरिया में बच्चा जाके फिक्स होने लगता है। इसके बाद जब आपका डिलीवरी का समय नज़दीक आता है तो आपकी बॉडी से रिलैक्सिन हार्मोन्स रिलीज होने लगता है, जो क्या करता है आपके पेल्विक एरिया के जो जोड़ होते हैं, मसल्स होती हैं, उनमें ढीलापन लाता है, मतलब कि आपके पेल्विक एरिया के जोड़ों और मसल्स को फ्लेक्सिबल बना देता है और आपका जो सर्विक्स है वो भी धीरे-धीरे सॉफ्ट पड़ने लगता है, जिस वजह से आपको पेल्विक एरिया में पेन बढ़ सकता है। आपके पेट के निचले हिस्से में तेजी से पेन होगा, आपको प्राइवेट पार्ट एरिया में भी पेन होगा और आपको कॉन्ट्रेक्शन भी बार-बार आएंगे। ठीक है, कॉन्ट्रेक्शन आप जानते हैं क्या होते हैं कि थोड़े टाइम के लिए पेन आएगा फिर सही हो जाएगा, पेट के निचले हिस्से में ही आपको दर्द होगा। तो ये आपको दिन में दो बार, तीन बार, चार बार तक पेन आ सकते हैं, जो कि नॉर्मल होते हैं, इसमें घबराने की आपको जरूरत नहीं होती है। ये आपके डिलीवरी के टाइम को बताते हैं कि अब बहुत ही कम समय आपके labour pain में बचा हुआ है, आपको labour pain कभी भी आ सकता है। इसके साथ ही जब आपका बच्चा डिलीवरी की सही पोजीशन में आना स्टार्ट कर देता है, मतलब पेल्विक एरिया में फिक्स होने लगता है, अपना सर नीचे करने लगता है, तो आपके पीठ के निचले हिस्से के जो जोड़ होते हैं, आपकी जो रीढ़ की हड्डी होती है, उस पर प्रेशर पड़ने लगता है, जिस वजह से आपके पीठ की जो मसल्स हैं उनमें मतलब खिंचाव होना शुरू हो जाता है, जिस वजह से आपको पीठ में दर्द होगा और कमर में भी आपको दर्द महसूस होगा और साथ में आपको पैरों के जोड़ों में भी पेन तेजी से महसूस हो सकता है, क्योंकि सारा प्रेशर नीचे की तरफ पड़ने लगता है बच्चे का, इसलिए आपको पैरों के जोड़ों में भी दर्द महसूस होने लगता है। इसके साथ ही जब आप नौवें महीने के स्टार्टिंग में डॉक्टर के पास चेकअप के लिए जाते हैं तो डॉक्टर आपका एक वेजाइनल चेकअप करती है, मतलब सर्विक्स एग्जामिन करती है कि आपका सर्विक्स कितना ओपन हुआ है और बता देती है आपको कि आपकी डिलीवरी में या labour pain आने में अभी कितना समय और लग सकता है। इसके साथ ही जब आपके normal delivery के चांसेस बन रहे होते हैं तो आपको लूज मोशन भी नौवें महीने में हो सकते हैं।
ऐसा होना अच्छी बात होता है क्योंकि पहले आप कब्ज को फेस करते आए हैं, लेकिन नौवें महीने में normal delivery के चांसेस अगर बन रहे हैं तो आपको लूज मोशन होने स्टार्ट हो जाएंगे, मतलब दस्त लगने आपको स्टार्ट हो जाएंगे। ऐसा इसलिए होता है, आपके मलाशय में जो मल है वो बाहर निकल जाता है, आपका पेट खाली हो जाता है, जिससे कि बच्चे को और नीचे खिसकने में हेल्प मिलती है। इससे आपको जल्दी ही labour pain आने के चांसेस होते हैं और normal delivery के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये कुछ ऐसे लक्षण मैंने आपको बताए हैं इस video में जो आपको नौवें महीने के लगते ही या एक दो हफ्ते पहले डिलीवरी डेट के नज़र आते हैं, तो मतलब आपकी normal delivery पक्की हो चुकी है, आपकी हंड्रेड परसेंट normal delivery हो जाएगी, आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बस अगर आपको डिलीवरी डेट तक भी पेन नहीं आता है या वाटर लीकेज नहीं होता है तो फिर आप वेट ना करें, तुरंत हॉस्पिटल जाएं, डॉक्टर से मिलें, ठीक है। ज़्यादा वेट करना सही नहीं होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो I hope ये video आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। तो इसी तरीके के और भी video देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और पास में जो घंटी है उसको भी दबाएं। तो चलिए, ध्यान रखिए अपना और खुश रहिए, दूसरों को भी खुश रखिए। Bye bye, thank you.